श्री गनेशा या नमहा ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंद्रमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनोकामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसन रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है जिसके बारे में आपने पूचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सोख मिलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है इस समय में निवेश करने से आपको चार गुनातक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में बड़ो गर परिवार में प्यार और शान्ती का माहोल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है आपके पार्टनर से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा यह समय यात्राय करने के लिए भी बेहतरीन रहेग यात्राओं से आपको लाब हो सकता है बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या फिर आपके प्रोफेशन के लिए यात्रा करते है तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा इस समय में आपकी लव लाइप में रोमैंटिक माहोल रहेगा लव लाइप के लिए दिन काफी अच्छा है अगर भविश्य की निरने लेना चाहते हो या अपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल रहेगा इस समय में आपके पेंडिंग काम पूरे हो सकते है, काम करने की गती बढ़ सकती है, आपकी लगबग सारी इच्छाए पूरे होने के संकेत मिल रहे है, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुपसाबित होगा, जारी रखना जरूरी रहेगा, नौकरी के क्षेतर में भी आपको प्रशनसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा, इस समय में आपका मित्रों के बीज उठना बैटना होगा, इस वक्त आप अपनी परसनेलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय मे पूरा लाब उठाए, अटके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले, और इस दिन को पूरी तरे से एंजोय करने की कोशिश जरूर करे, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक रहोगे, स्वास्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रह इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए, इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा, और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली म बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध् अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती मे बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट् ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व् एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तों इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरे से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप सुतरा रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घ वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूकि अगर ह हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हां सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साप सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साप करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्यद्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीज़े है जैसे तूटी-फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीज़े नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के photo या भगवान की मूर्तिया जो घर के मंदीर में हैं बस वहाँ तक सिमीत है अगर आपके घर के showcase में भी वो मूर्तिया रखी है कुछ photo रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम maintain नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आप लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद